नमस्कार दोस्तों, आप सभी का चैनल में स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप सभी का स्वास्थ्य अच्छा होगा और सभी लोग परीक्षा के लिए अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। मैं आशा करती हूँ कि आप सभी की तैयारी अच्छी हो ताकि आप अपने एग्ज़ाम्स में अच्छी तरह से परफॉर्म कर सकें। तो आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी टॉपिक को कवर करने वाले हैं जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और मेरी यह राय रहेगी कि आप जब पढ़ने के लिए बैठे तब इस टॉपिक को गलती से भी स्किप ना करें, क्योंकि इस टॉपिक से exam में क्वेश्चन और प्रश्न ज़रूर होते हैं। भले वो यह प्रश्न हो कि रैंक क्या था, कंट्री क्या था या उसका प्रोडक्शन क्या था। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं total world crude steel production का। तो जैसे कि अभी 2022 का साल चल रहा है तो इस साल को exam में 2021 का प्रोडक्शन पूछा जाएगा। तो आज हम लोग क्रूड स्टील प्रोडक्शन 2021 का डिस्कस करने वाले हैं। यह टॉपिक बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि इस टॉपिक से बहुत सारे प्रश्न उठते हैं। इससे आपका एक ही लाइन से तीन तीन प्रश्न उठाया जा सकता है कि वह कंट्री कौन से रैंक में था, या ये रैंक दिया रहेगा और पूछा जाएगा कि ये कौन सा कंट्री है, या फिर कंट्री दिया रहेगा और पूछा जाएगा कि उसका प्रोडक्शन क्या था 2021 में। तो ऑप्शंस में बहुत सारे नंबर रहेंगे जिसमें से आपको उसका प्रोडक्शन जो होगा वो चुनना रहेगा। तो कुल मिलाकर इस टॉपिक से बहुत सारे प्रश्न उठ सकते हैं और इसमें आपको सारा जो भी नंबर है उसको याद करना ही होगा, क्योंकि जितने भी ऑप्शंस रहेंगे वो कंफ्यूज करने वाले ऑप्शन रहेंगे। या तो आपने याद किया होगा 2021 का, 20 का भी किया होगा और ऑप्शन में रहेगा कि 2021 और 20 दोनों का ही ऑप्शन दिया रहेगा, जिससे आप 20 और 21 में कंफ्यूज हो जाएं। हो सकता है आप 20 का मार के आएँ और हो सकता है 21 का भी सही लगे। तो इस हिसाब से आपको ये पूरा चार्ट जो अभी आपके स्क्रीन में है उसको बहुत अच्छे से याद करना होगा। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो जैसे कि आपके स्क्रीन में मैंने एक स्लाइड लगाया हुआ है जिसमें आपका सारा रैंक, सारा कंट्री, सारा प्रोडक्शन भी दिया हुआ है। तो उसमें आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फ्यूचर यूज़ के लिए, क्योंकि ये आप सभी के लिए लाभदायक होगा। तो सबसे पहले जैसे कि ऊपर हम देख सकते हैं कि total world crude steel production was 1950.5 million ton in 2021। तो यहीं देखा जाए तो हमारा पहला प्रश्न का निर्माण किया जा सकता है और exam में पूछा जा सकता है कि what was the total world crude steel production in 2021। तो इसको आंसर करने के लिए आपको ये नंबर जो है 1950.5 मिलियन टन को याद करना होगा, क्योंकि इसमें नंबर्स को आगे पीछे करके भी दिया जा सकता है ताकि आप कंफ्यूज हो जाए, जैसे मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया।
आगे चार्ट की तरफ़ बढ़ते हैं जो कि सबसे इम्पोर्टेंट रहेगा इस बार हम लोग के लिए। तो अगर हम लोग देखें तो सबसे पहला स्थान चाइना को दिया गया है, क्योंकि 2021 में उसका प्रोडक्शन 1032.8 मिलियन टन रहा है। सेकेंड में इंडिया है 118.1 मिलियन टन। अब अगर हम दोनों के बीच में कंपेयर करें तो चाइना का इंडिया से प्रोडक्शन जो था 2021 में वो बहुत ज़्यादा था। इंडिया का बहुत कम था चाइना से, फिर भी वो दूसरे स्थान पे है। यानी चाइना आज का, आज के समय में क्रूड स्टील का प्रोडक्शन में इतना आगे बढ़ चुका है कि इतना ज़्यादा डिफरेंस रह जाता है दूसरे स्थान और पहले स्थान में। अगर हम दोनों के बीच में एस्टिमेट ही लगा लें तो 900 मिलियन टन का कुछ डिफरेंस मिलेगा हमें। तीसरे स्थान पे जापान है, जिसका प्रोडक्शन था 96.3 मिलियन टन। अब इसमें हम 2020 का को बोल नहीं रहे हैं, लेकिन ये भी ज़रूरी है, आप इसे देख लीजिएगा, लेकिन ज़्यादातर चांस है कि 2021 का ही पूछा जाए। इसलिए 2021 का एकदम कंठस्थ कर लीजिएगा, बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा, क्योंकि इससे प्रश्न उठते तो ज़रूरी हैं। अब चौथे स्थान पर हम बात करने वाले हैं यूनाइटेड स्टेट्स का, जिसका प्रोडक्शन था 86 मिलियन टन। अब वैसे तो यूएसए हम इंडियंस से हर एक फ़ील्ड में लगभग लगभग आगे रहता है, लेकिन इस स्थान पर वो हम सभी से दो कदम पीछे है, दो स्थान पीछे है, क्योंकि उसका रैंक फोर्थ है यहाँ और इंडिया का सेकेंड है। इंडिया और यूनाइटेड स्टेट्स में यहाँ प्रोडक्शन में बहुत ज़्यादा कमी नहीं है, लेकिन कमी है। तो पाँचवें स्थान पर है रशिया, जिसका प्रोडक्शन था 76 मिलियन टन। छठे पर था साउथ कोरिया 70.6 मिलियन टन। सातवें में टर्की 40.4 मिलियन टन और आठवें था जर्मनी 40.1 मिलियन टन। अब इसी के साथ मैं बार-बार आपको यही दोहरा रही हूँ कि आप इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ याद ही करना आपके लिए सबसे ज़्यादा लाभदायक होगा, क्योंकि प्रश्न यहाँ पर जो उठेंगे वो अगर आपने याद नहीं किए होंगे तो शायद ही बने। जैसे प्रश्न आ सकता है कि who was the who was in rank one in the total crude steel production of 2021, तो उत्तर होगा चाइना। या ये भी पूछा जा सकता है कि what was the production of China in 2021, तो इसमें उत्तर होगा 1032.8 मिलियन टन। अब इसमें ऐसा भी हो सकता है ऑप्शन ए में ये 2021 का नंबर दिया रहे, ऑप्शन बी में 2020 का रहे और ऑप्शन बाकी सब में इसी से मिलता जुलता कुछ नंबर दिया जाए ताकि आपको कंफ्यूज किया जा सके। तो ध्यान रखिएगा जब आप क्वेश्चंस को ऑप्शंस को सेलेक्ट कर रहे हो। नौवें नंबर पे आता है ब्राज़ील 36 मिलियन टन, दसवें में आता है ईरान 28.5 मिलियन टन। आप इसका स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिएगा ताकि आपको भविष्य में ये काम आए जब आप एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हों।
तो आशा है कि आपको ये वीडियो जानकारी के लिए लगी हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो या आपको इससे थोड़ी सी भी जानकारी मिली हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आपको हम ऐसे ही वीडियो और देते रहें। सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम ऐसे ही वीडियो और लाएंगे। आपको अगला वीडियो कौन सा टॉपिक में चाहिए होगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, या इसी टॉपिक में आपको कहाँ पर कठिनाई आई हो या कुछ डाउट रह गया हो तो वो भी आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। हम आप तक जल्दी पहुँचेंगे और जितनी जल्दी हो हम आपके प्रश्नों को का डाउट क्लियर करेंगे। आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें जिन्हें इसकी ज़रूरत हो, और एग्ज़ाम के लिए अच्छे से तैयारी करते रहें। Best of luck and thank you.